हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है अनुभव शर्मा और आपका मेरे YouTube channel Indian military updates में स्वागत है। इस चैनल में हम आपको indian मिलिट्री और वर्ल्ड पॉलिटिक्स से जुड़ी जानकारियाँ देंगे। तो चलिए जानते हैं आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में। अर्जेंटीना अपनी एयरफोर्स को मॉडर्नाइज करना चाहता है। इसके लिए वह 15 नए फाइटर जेट्स खरीदना चाहता है। इन फाइटर जेट्स को अर्जेंटीना पुराने हो चुके रिटायर्ड मिराज एयरक्राफ्ट्स की जगह इस्तेमाल करना चाहता है। अर्जेंटीना ने मिराज एयरक्राफ्ट को 2015 में ही रिटायर कर दिया है। अर्जेंटीना कई देशों के एयरक्राफ्ट्स को एनालाइज कर चुका है। इनमें इंडिया का tejas एयरक्राफ्ट, चाइना का जे एफ सेवनटीन एयरक्राफ्ट और अमेरिका का एफ सिक्सटीन एयरक्राफ्ट भी शामिल है। अर्जेंटीना की एयरफोर्स इंडिया के tejas एयरक्राफ्ट की ऑपरेशनल कैपेबिलिटीज़ को देखकर इसे खरीदना चाहती है, लेकिन अब मीडिया में यह रिपोर्ट्स निकल कर आ रही हैं कि अमेरिका अर्जेंटीना पर डेनिश एफ सिक्सटीन एस को परचेज करने का दबाव बना रहा है। यूनाइटेड किंगडम ने अर्जेंटीना पर आर्म्स एम्बार्गो इम्पोज कर रखा है। इसका मतलब है कि अर्जेंटीना पर यूनाइटेड किंगडम द्वारा हथियार की सप्लाई करने पर सैंक्शंस लगे हुए हैं। इसी कारण से अर्जेंटीना अब रशिया के मिग 29 और मिग 35 को भी लेने पर विचार कर रहा है। हाल की रिपोर्ट्स के अनुसार यूनाइटेड स्टेट्स की सरकार डेनमार्क के रिटायर्ड हो चुके एफ सिक्सटीन एस को अब अर्जेंटीना को बेचना चाहती है। इसके लिए यूनाइटेड स्टेट गवर्नमेंट ने यूनाइटेड स्टेट्स की कांग्रेस से अप्रूवल भी मांगा है। इसीलिए अब अमेरिका अर्जेंटीना पर दबाव बना रहा है कि वह भारत या किसी अन्य देश की एयरक्राफ्ट खरीदने की बजाय अमेरिका के एफ सिक्सटीन एस को खरीदे। तो चलिए जानते हैं आज की अगली बड़ी न्यूज़ के बारे में। स्काई हॉक एरोस्पेस, जो कि इंडिया की एक प्रोमिनेंट एरोस्पेस कंपनी है, उसने फोर्थ drone इंटरनेशनल एक्सपो में अपने लेटेस्ट इनोवेशंस को शोकेस किया है। स्काई हॉक ने अनमैन्ड एरियल व्हीकल uavs को 26 से 27 जुलाई 2023 को दिल्ली में हुए drone शो में दिखाया। इस drone एक्सपो में स्काई हॉक एरोस्पेस ने इंडिजिनसली डेवलप और डिज़ाइन किए गए fixed wing vertical take off और landing VTOL multi role UAVs को प्रदर्शित किया। इनका नाम पुष्पक और सी थर्टी फाइव ई रखा गया है। पुष्पक uav को स्पेशली टैक्टिकल पर्पस और हाई एल्टीट्यूड कार्गो ऑपरेशंस के लिए डिज़ाइन किया गया है। यह uav 5700 मीटर्स के मैक्सिमम एल्टीट्यूड तक उड़ान भर सकता है। इसके साथ ही यह uav खराब वातावरण में दिन और रात किसी भी समय उड़ान भर सकता है। Pushpak UAV minus thirty degree Celsius से पचपन डिग्री सेल्सियस तक के टेम्परेचर में ऑपरेशंस कंडक्ट कर सकता है। स्काई हॉक एरोस्पेस के सीईओ जयेश ए ने रिवील किया है कि वह इस uav की डेवलपमेंट को नवंबर 2020 में शुरू कर चुके हैं। इससे बनाने का काम army design bureau ADB की रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए किया गया था। स्काईहॉक एरोस्पेस और एडीबी की कोलैबोरेशन से इस uav को army की स्पेशल कार्गो ऑपरेशंस की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए बनाया गया है। इसके साथ ही यह uav army को इंटेलिजेंस, सर्वेलेंस और रिकॉनिसेंस मिशंस में भी सपोर्ट करेगा। तो चलिए जानते हैं आज की अगली बड़ी न्यूज़ के बारे में। india और यूनाइटेड स्टेट्स अपनी मिलिट्री कोऑपरेशन को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए जल्द ही युद्ध अभ्यास के 19वें एडिशन को अलास्का में कंडक्ट करेंगे। इस मिलिट्री एक्सरसाइज से दोनों देशों की स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप और सोल्जर्स की कोऑर्डिनेशंस मजबूत होगी। युद्ध अभ्यास एक बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज है। इसमें india और यूनाइटेड स्टेट की आर्म्ड फोर्सेस हिस्सा लेती हैं। इस अपकमिंग एक्सरसाइज में tactical capabilities, counter terrorism strategies और अलग-अलग सिमुलेटेड सिनेरियोज की ट्रेनिंग भी दी जाएगी। तो चलिए जानते हैं आज की अगली बड़ी न्यूज़ के बारे में। ओंडास होल्डिंग कंपनी, जो कि एक लीडिंग प्रोवाइडर है इंडस्ट्रियल वायरलेस नेटवर्क और कमर्शियल drone की, उसके द्वारा ओन्ड की गई सब्सिडरी एरोबोटिक्स लिमिटेड ने Aero A to Z service private limited के साथ पार्टनरशिप की है। एरोबोटिक्स और एरो ए टू जेड दोनों ने मिलकर ऑप्टिमस सिस्टम का ऑफर india को किया है। यह एक फुली ऑटोमेटेड drone सिस्टम है और इसके साथ ही आयरन डोम का भी ऑफर दिया गया है, जो कि एक ऑटोमेटेड drone इंटरसेप्टर है। ऑप्टिमस सिस्टम को सेफ और smart cities, defence, homeland security और इंडस्ट्रियल फैसिलिटीज़ में डिप्लॉय करने के लिए बनाया गया है, जबकि आयरन drone सी यू ए वीज़ एक एडवांस्ड काउंटर drone सिस्टम है, जिसका डिज़ाइन और डेवलपमेंट एनिमी ड्रोन्स को न्यूट्रलाइज करने के लिए किया गया है। इन ड्रोन्स का इस्तेमाल efficient city planning, infrastructure monitoring, traffic management, surveillance और डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए भी किया जा सकता है। तो चलिए जानते हैं आज की अगली बड़ी न्यूज़ के बारे में। india की defence research and development organisation DRDO ने uav की डेवलपमेंट कैपेबिलिटीज़ को मजबूत करने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है। DRDO ने Chitradurga aeronautical test range ATR के रनवे को एक किलोमीटर तक एक्सटेंड कर दिया है। अब इस रनवे की टोटल लेंथ 3.13 किलोमीटर हो गई है। अब इस रनवे का इस्तेमाल बड़े high altitude long endurance class UAVs HALE UAV की टेस्टिंग के लिए किया जाएगा। हेल uav का विकास DRDO Indian आर्म फोर्सेस के लिए कर रहा है। चित्रदुर्गा एटीआर को स्पेशली DRDO के uav के फ्लाइट टेस्ट को कंडक्ट करने के लिए ही बनाया गया है। नवंबर 2016 में यहीं पर रुस्तम 2 uav के फ्लाइट टेस्ट सक्सेसफुली कंडक्ट किए गए थे।
अब इस रनवे के एक्सटेंशन के बाद DRDO यहाँ पर बड़े हेल you class uavs के डेवलपमेंट ट्रायल्स कंडक्ट कर सकेगा। इसी रनवे पर स्विफ्ट uav, घातक stealth UCAV, jet power unmanned combat aerial vehicle, Archer next generation uav और medium altitude long endurance MALE class armed uav के फ्लाइट टेस्ट भी कंडक्ट किए जाएंगे। इन एडवांस uavs का इस्तेमाल army सर्वेलेंस, रिकॉनिसेंस और टारगेट एक्विजिशन के साथ साथ ग्राउंड फोर्सेस को क्रूशियल सपोर्ट देने के लिए भी करेगी। तो चलिए जानते हैं आज की अगली बड़ी न्यूज़ के बारे में। indian एयरफोर्स ने अपने indigenous light combat aircraft tejas को जम्मू और कश्मीर में मूव कर दिया है। ऐसा इसलिए किया गया है ताकि indian एयरफोर्स के पायलट tejas एयरक्राफ्ट फ्लीट को वैलीज में उड़ाकर एक्सपीरियंस गेन कर सके। LCA फ्लीट को फॉरवर्ड बेसिस पर एक्सपीरियंस गेन करने के लिए ही डिप्लॉय किया गया है। indian एयरफोर्स के union territories Jammu and Kashmir और लद्दाख में कई बेसिस हैं और यहीं पर india के दो देशों चाइना और पाकिस्तान से बॉर्डर भी लगते हैं। डिफेंस ऑफिशियल का कहना है कि पायलट्स यहाँ पर एक्सटेंसिव फ्लाइंग कर रहे हैं ताकि जम्मू कश्मीर और लद्दाख की यूनिक टेरेन को समझा जा सके। तो चलिए जानते हैं आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में। पाकिस्तान की ग्लोबल इंडस्ट्रियल और डिफेंस सॉल्यूशंस GIDS ने इस्तानबुल में 25 से 28 जुलाई को आयोजित किए गए सोलहवें international defence industry fair IDEF में Taimur air launch cruise missile ALCM और Faz air to air missile AAM को पहली बार पब्लिक को दिखाया। तैमूर एक फास्ट जेट लॉन्च्ड मिसाइल है जिसे specially air to surface mission के लिए डिज़ाइन किया गया है। वहीं पर Faz air to air missile को पाकिस्तानी एयरफोर्स की एयर डिफेंस कैपेबिलिटी को बढ़ाने के लिए ही बनाया गया है। पाकिस्तान ने इस मिसाइल की स्पेसिफिक डिटेल्स अभी तक डिस्क्लोज नहीं की हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं और साथ ही साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। जय हिंद, भारत माता की जय।
Watching me, they watching me, they watching me.